Hey guys, मैं हूँ Shikha, welcome back to my channel. आज मैं लेकर के आई हूँ एक demanding video. कापी सारे comments आते हैं कि मैं मेरे skincare कैसे done करती हूँ. skincare का तो जबसे बड़ी बात ही है कि मैं सब ही को कहूँगी चाहे makeup करते हैं या नहीं करते हैं. skincare बहुत जादा important है. वो चाहे आप कुछ भी product यूज करो लेकिन जो मैं यूज कर रही हूँ आज कल वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ. एक तो आर environment मतलब इतना जादा pollution है. घर में रहो बाहर जाओ तो भी pollution और घर में भी रहो ना तो मतलब air में इतने जादा पॉल्योटेंट होते हैं कि हमारे स्कुर्ण को बहुत जादा हाम करते हैं. हमें पता नहीं चाहता है लेकिन अगर हम स्किन केर नहीं करेंगा तो धीरे-धीरे डल होने लगती है. अगर मेरे लिए तो बहुत जादा जरूरी क्योंकि डेली तना मेकप हो जाता है. थोड़ा प्रेजेंटेबल दिखने के लिए मेकप करना ही पड़ता है. काफी कोशिश करती हैं कि कम से कम करो लेकिन फिर भी इतना भोगी जाता है. लेकिन जब रो मेकप करते हैं तो उसके प्रोफाइल, शॉप से जहसे के अप साइट में देखी रहोंगे. यहां पर सारे प्रोड़क्ट मिलेंगे जनुएन क्योंकि सारे ही प्रोड़क्ट आपको अवेलेबल हो जाएंगे डारेक्ट फॉर्स तो यहां से आप आराम से प्रोड़क्स बाई करते हैं यहां पर तो सबसे पहली जो चीज़ हमें चाहिए होती है वह होता है क्लिंजर जिससे के हमारा मेकप अच्छे से रहोग हो जाए अच्छा एक चीज़ और कोई प्रोड़क्ट आपको पसंदाए तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएगा प्लस अगर आप यह कुपो कोड़ अप्लाई करके एकदम सस्ते में सामान खरीच सकते हैं सो फर्स्स प्रोड़क्ट जो मैं यूज करूंगी वह है ये खादी वेदा का क्लिंजिंग जिसको मैं काफी टाइम से यूज करूं आपनी काफी बार मेरी वीडियो में देखा होगा मुझे से रिकमेंड करते फिर कोटन की हेल्प से आराम से इसको वाइब आउट कर देती हूं यह आपके फेस से मेक अप डर्ट ओयल को बहुत ही अच्छे से रिमूब करेंगा प्स मसा फेस का जो टेक्चर है न वो बड़ा ही स्मूध सो हो जाएगा जब आप इस अपने रेगुलर यूज में लाइ इसके साथ मुझे रिफिल भी मिला है यार पता है मुझे इस कॉम्बो पैक बड़ा ही सही लगता है जब आपका फेस वाश खत्म हो जाए तो डारेक्ट इस पॉर्टल को ओपन किया उसके अंदर पूर किया सो हमें बार बार मतलब फेस को करूंगी नॉर्मल पानी से वाश और इसके बाद मैं इस वाव सकिन साइंस ब्राइटनिंग वाइटमीन सी फॉर्मिंग फेस वोश की थोड़ी सी क्वांटिटी पंप आउट करूंगी और अपने फेस पर सर्कुलर मोशन में सप्लाई करूंगी और आप देखेंगे जो बिल्टन ब्रश है इसकी हेल्प से बहुत ही अच्छे से मतलब हमारी स्किज सारा मेक अप डार्ट ओयल हो जाती है और यह हमारी स्किन को ब्राइटन करने में हेल्प करता है जब काफी सारे कॉमेंट्स आता है कि अपनी आइस पर इसे अप्लाई मत क्या कर सो गाइस ब्रश बहुत जादा सॉफ्ट है आराम से आप इसे यूज कर सकते हैं और इसकी हेल्प से ना पता है जो आई मेक अप होता है वो बहुत इच्छे से रिमूव हो जाता है सो मुझे काफी सही लगता है और यह सभी स्किन टाइप के लिए सूटेबल है प्लस इसमें किसी भी तरह का कोई पैरबिन, सिलिकॉन, सिलिकॉ डर्मतोलोजिकली टेस्टिद आप रेगुलर यूज करेंगे तो आप देखेंगे जो आपके स्पोर्ट्स होते है न वो धीरे धीरे डल होने लगेंगे फाइन लाइन रिड्यूस होने लगेंगी और यह आपके कॉम्पलेक्शन को ब्राइट करने में हेल्प करेंगा अच कोड़े से ड्रॉप्स अपने फेस पर लेने हैं और सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है इसको जब आप रेगुलर यूज करेंगे तो आप देखेंगे धीरे धीरे आपके ब्लमिशिस जो है वो कम होने लगेंगे इसकिन आपकी ब्राइटन होने लगेगी एक वो शाइन आच करें प्लस अपने अंडर आई पर कुछ ड्रॉप्स लें वहां इसकी अच्छे से मसाज करें सो देट कि वो अंडर आई जो ब्लैक प्लैक हो जाती है वो नहीं होंगी तो यह चीज मुझे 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 बड़ी सही लगती है क्योंकि जब मेकप करते हैं कितना भी चुपा करने के बाद आप देखेंगे कुछ दिन में आपकी इसकी ना बहुत जादा ग्लोइंग होने लगेगी और डार्क स्पोर्ट धीरे आपके कम होने लगेंगे अगर इसकी रूटीन आप नाइट में फोलो कर रहें तो इसके बाद कोई भी आप नाइट क्रीम अप्लाई कर स है अब घर में रहते हैं घर से बाहर जाते हैं तो स्किन केर जरूर करें जब आपकी स्किन में अच्छे से अब जो थोड़ा टाइम दे यह चीजे क्यों होती है मतलब जो ऑईल हम ब्लेंड करते हैं या फिर उसके बाद कुछ फेस पर प्लाई करते हैं तो थोड़ा टाइम आपको डिस्क्रिप्शन बुक्स में जाएगा वहां से आप इनको इसली बाई कर सकते हैं और ध्यान रचना कर आपको पसंद आए और आप बाई करें तो यह कुपोन कोड यूज करना ना भूलें मिलती है अपनी निक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई